नमस्कार आप देख रहे हैं टीवी 24 मैं हूँ परवींशीक और खबरों की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ सामना में चंद्रबाबू नाइडू पर निशाना सादा है सरकार बनाने की कोशिशों पर तंच कसा गया है ये एक मनोरंजक खबर है ये कहा है सामना ने जिहां किसेना का मुक पत्र है सामना जिसमें चंद्रबाबू नाइडू की जो कोशिशे है थर्ड फरंट की मिशन सरकार की उस पर तंच कसा गया है उन्होंने का ये एक मनोरंजक खबर है एक बार फिर केंद में मोदी सरकार और मोदी लहर में सारा विपक्ष साफ ये सामना का लेख है जहां पर थर्ड फरंट की जो कोशिशे है उस पर निशाना सादा गया है उसको एक व्यंग के तौर पर यहां पर पेश किया गया है शिवसेना ने अपने मुक पत्र में यहां पर एंडिय को 300 से जादा सीटे मिल रही है और एक बार फिर मोदी सरकार मोदी लहर में सारा विपक्ष साफ ये कहा है सामना ने अपने मुक पत्र में आपको बता दें यहां पर 19 माई को 7 वे चरण की वोटिंग हो चुकी है और उसके बाद शाम से ही एक्जिट पोल आने श शिवसेना का एलाइंस है महराष्टा की 48 सीटों में से यहां पर 40 से जादा सीटे जो है वो बीजेपी को मिलती देख रही है एंडिय को और इसको लेकर यहां पर अब सामना जो शिवसेना का मुक पत्र है उसमें उन्होंने विपक्ष की कोशिशों और जो थर्ट फरंट की सरकार बनाने की कोशिश हैं जिसकी अगवाई खुच यहां पर चंद्रबावु नाइडू सुनावों से पहले और सुनाव के बाद जो उनकी कवायत थी लगातार यहां पर जो विपक्षी दलों के नेता है जो घैर बीजेपी दल है उनके प्रमुखों से मुलाकात करने का जो सिल्सिता था उसको लेकर यहां पर शिफसेना ने अपने मुख्पत्र में तंच कसा है और कहा है यहां पर मोधी लहर में सारा विपक्ष साफ हो गया और यह वही शिफसेना है जो यहां पर चंद्रबावों से पहले लगातार बीजेपी को अपने निशाने पर लेती र का गडबंदन हुआ दोनों ही पार्टियां महाराष्ट्रा में साथ में चुनाव लड़ा और यहाँ पर जो एक्जिस पोस आये हैं उसमें महाराष्ट्रा में सब्से जादा सीटे एंडी को ही मिल रही है और उसके बाद आज यहाँ पर सामना के मुखपत्र में चंदरवाव पूर नाइडू की जो कोशिश है सरकार बनाने की उस पर तंच का सामया है